Welcome third class English grammar में करेंगे आज chapter nine articles. We use an before words that start with a vowel sound. हम जो है वोवल साउंड वाले वर्ड से पहले क्या यूज़ करते हैं? एन। वोवल्स क्या होते हैं? ए ई आई ओ यू, यानी कि जो भी word A E I O U इनसे स्टार्ट होगा ना, उसके आगे हम क्या यूज़ करेंगे? An. We use a before words that start with a consonant. Consonant क्या होते हैं? देखो अल्फ़ाबेट होता है ए टू जेड। अल्फ़ाबेट्स के अंदर वोवल्स क्या होते हैं? ए ई आई ओ यू। तो इन पांच वोवल्स को हटा के जितने भी अल्फ़ाबेट बचते हैं ना, वो सारे क्या होते हैं? कंसोनेंट। यानी कि वोवल्स को हटा के जो सारे अल्फ़ाबेट बचे हैं वो कंसोनेंट है और उनके आगे हम यूज़ करेंगे a. We use the with a particular person, animal और थिंग। द का यूज़ हम करते हैं किसी भी पर्टिकुलर पर्सन, यानी कोई भी एक पर्सन या कोई एक एनिमल, कोई एक थिंग, कोई एक चीज़ के बारे में अगर हम बात कर रहे हैं तो वहाँ यूज़ करते हैं द। मतलब कोई यूनिक है, जैसे कि सन है, सन एक है तो द सन आएगा, मून है, मून भी एक है तो द मून आएगा। A an and the are called articles. Articles किन्हें कहते हैं? A and an the. We use an before a word that start with a silent H. Silent H होगा तो उसके आगे यूज़ करेंगे एन, क्योंकि देखो हम क्या बोलते हैं इसको आर, तो एच तो है साइलेंट लेकिन ओ की साउंड आ रही है, ओ क्या है? वोवल, तो यहाँ आएगा एन। जैसे यहाँ है ऑनेस्ट चाइल्ड, ऑनेस्ट तो ओ की साउंड आ रही है, ओ क्या है? वोवल, तो यहाँ आएगा an. We use a before a word that start with U when it is pronounced U. जब कोई वर्ड you से स्टार्ट होता है और प्रोनाउंसिएशन भी यू से ही होता है तो उसके आगे आता है ए। जैसे यूनिवर्सिटी, you से स्टार्ट होता है पहला वर्ड और प्रोनाउंस करते टाइम भी you sound आ रही है तो यानी कि ए आएगा, ए यूनिवर्सिटी, और यहाँ पर ए यूनिफॉर्म। राइट ए और एन, तो ए का यूज़ कहाँ होगा? जहाँ सारे क्या हुए कंसोनेंट, और एन वहाँ आएगा जब वोवल्स होंगे। तो वोवल्स सी तो वोवल नहीं है, यानी कि यहाँ क्या आएगा? A, a cup. Black board, black board B, B क्या है? कंसोनेंट, तो यहाँ आएगा ए। एग, ई, ई क्या है? वोवल, तो यहाँ आएगा an, an egg. Umbrella, U से स्टार्ट है, यू क्या है? वोवल, तो यहाँ आएगा एन अम्ब्रेला। एनिमल में ए है, ये भी क्या है? वोवल, तो an animal. Next is R, H silent है, ओ की साउंड आ रही है, यानी क्या आएगा? An, an R. Exercise, E क्या है? वोवल, तो यहाँ आएगा an exercise. House, a house, H क्या है? कंसोनेंट, तो ए आएगा। आर्म चेयर, ए है वोवल, तो एन आएगा। Now let us look at the different uses of the. We use the when there is only one of a thing. कोई भी चीज़ अगर एक है तो उसके आगे हम यूज़ करेंगे द। द सन, सन एक है तो द आएगा। The sky, sky एक है तो द आएगा। The earth, अर्थ भी एक है तो द आएगा।
We use the before some proper nouns. कुछ प्रॉपर नाउन्स हैं जिनके आगे हम दा का यूज़ करते हैं। द यमुना, यमुना क्या है? एक प्रॉपर नाउन है, मीन्स एक नाम है नदी का, और ये एक है तो आएगा the. The Eiffel Tower, Eiffel Tower भी तो एक ही है तो आएगा द। द इंडियन ओशन, वो भी एक है तो आएगा the. We use the when people know which person or thing we mean. हम दा का यूज़ जब करते हैं जब हम किसी पर्सन या किसी थिंग के बारे में बोलना चाह रहे हैं। ओपन द विंडो प्लीज़, कि हम विंडो के बारे में बोल रहे हैं कि इसको ओपन कर दो, तो आएगा open the window. Turn off the light please, कि लाइट को जो है ऑफ कर दो, बंद कर दो, तो यहाँ आएगा the, turn off the light. Next is fill in the blanks with a, an और the. First is this is dash elephant, dash elephant is five years old. तो एलिफेंट में ई आ गया, ये क्या है वोवल, तो यहाँ आएगा an. This is an elephant, यह एक एलिफेंट है और यह एलिफेंट जो है फाइव ईयर्स ओल्ड है, मीन्स पाँच साल का है। तो यहाँ पर द आएगा, the elephant is five years old. The क्यों आएगा? द हम यूज़ कब करते हैं? जब हम किसी चीज़ के बारे में जो है कुछ कहना चाह रहे हैं। तो एलिफेंट के बारे में कहना चाहता है कि एलिफेंट जो है पाँच साल का है, तो आएगा the. Next is please give me dash honest answer. Honest है तो ओ आ गया, साउंड आ रही है ओ की, एच साइलेंट है तो आएगा an. Please give me an honest answer. Pass me dash book that is lying on the table. कह रहा है कि मुझे बुक पास करो जो कि टेबल पे रखी हुई है। इस सेंटेंस में जो है वो बता रहा है बुक के बारे में कि उसको वो बुक चाहिए जो टेबल पे रखी हुई है, तो आएगा the, pass me the book that is lying on the table. Tell me dash story. Story में एस क्या हो गया? कंसोनेंट, तो आएगा a. Tell me story, tell me dash story of the naughty monkey. अब यहाँ पर आएगा दा। दा क्यों? क्योंकि इसने स्टोरी को बताया कि नॉटी मंकी की स्टोरी सुननी है उसको, तो आएगा the. Tell me the story of naughty monkey. Next, give me dash umbrella. तो अम्ब्रेला यू है तो यहाँ आएगा an. Give me an umbrella. Dash, give me dash blue umbrella. अब वो कह रहा है कि कुछ बता रहा है कि अम्ब्रेला चाहिए ब्लू कलर का, तो यहाँ आएगा the, give me the blue umbrella.